को अस्मान जिस्में होंगे ना कि मैं क्या कर रहा हूं क्या लिख रहा हूं देखना चाहेंगे अब आप सोच रहे होंगे कि मैं माटी पर माटी क्यों लिखना इसके पीछे एक बड़ा अकारण इन्तु वो बताने से पूर तनिक मुझे पानी पे पानी तो लिखने दीजे क्या हुआ जो मैंने लिखा वो दिखाई क्यों नहीं दे रहे तो ये रहा आपके पहले प्रश्न का उत्ता है माती पर माती लिखना कितना सरल है उतना ही कठेन है पानी पर पानी लिखने अब प्रेश्नी ये उठता है कि पानी पर लिखा कैसे जारे इस प्रकार ये पाशान जल की सते से होते हुए जल में समाग है ठीक इसी प्रकार हमें संबंदों को भी निबाना है इस पाशान की भाती निष्ठा से गहराई में जाओ संबंद कभी नहीं विखेंगे